नोटपेट के अंदर question number one Start all programs, accessories और नोटपेट नोटपेट खोलने का तरीका Start all programs, accessories और accessories में नोटपेट पर क्लिक करेंगे Maximize करेंगे इसके अंदर एक file खोलने है Question number one Desktop, desktop में practice 001 Practice 001 में 02-NodePet इसके अंदर रखे हुए file 001.txt File को open करें वे name को बतलें पहले file open करते हैं File पर क्लिक Open पर क्लिक Desktop पर क्लिक Practice 001 पर क्लिक Open पर क्लिक Notepad पर क्लिक Open पर क्लिक File 001 पर क्लिक और open पर click इससे हमारे सामने ये file 001.txt open हो जाएगी अब हमें इसमें करना है point number 1 पहली पंक्ति को font calibri बनाना है और font style bold और italic करना है selection के method method number 1 आप click करा के drag करा सकते हैं mouse से click कराईए और mouse को drag कराईए in case आपका mouse hill जाता है नीचे चला जाता है तो भी आप mouse का click छोड़िये मत click दबाए रखिये और mouse को proper location पर आगे की तरफ ले जाएए कितना भी उपर नीचे हो जाए आपको desired location तक इसको drag कराना है फिर आप click छोड़ दीजे यह line select करने का पहला method selection का दूसरा method है कि आप यह अपने left to right select करा है अब हम right to left select करेंगे right side से mouse click करिए click दबा के रखिये और mouse को drag करिए यह right to left direction में select करने का method तो आप forward to backward backward to forward किसी भी direction में select कर सकते है जहां आपका cursor blink कर रहा है वहां से लेके जहां तक आप select करना चाहते हैं वो आप shift button दबा कर भी कर सकते हैं keyboard से आप shift button दबा कर रखिये और हम मानते हैं जैसे हमें यह buildings तक सारा select करना है cursor जहां blink कर रहा है cursor blink कर रहा है 0-3 से पहले से लेकर building तक हमें सारा select करना तो mouse pointer आप यहां लेके आएंगे और जैसे आप यहां click करेंगे यह सारा select हो जाएगा keyboard से shift आपका अभी भी दबा हो रहना चाहिए और click तो shift and click से भी आप select कर सकते हैं cursor शुरुआत में click करें shift दबा के रखें और end में hello लिखा हुआ उसके बाद में click कर दें सारा text एक साथ select हो जाएगा shift के साथ आप multiple किसी भी direction में select कर सकते हैं जैसे cursor आपका यहां create के उपर create के बाद blink कर रहा है shift बटन दबा के रखें और यहां document तक select करना shift बटन दबा के रखें और click कर दें इस तरीके से आप किसी भी direction में shift बटन और mouse के click से भी select कर सकते हैं आप चाहें तो double click करके select कर सकते हैं किसी भी शब्द के उपर आएं और double click कर दें point number one पहली पंक्ती का font बनाना है कालिबरी और font style देना है bold और italic पहली पंक्ती select करते हैं click and drag से इसका font देना है कालिबरी तो format format में font और यहां से हम कैलिबरी चूज़ करेंगे कैसे चूज़ करने का तरीका है आप चाहें तो सीधर type कर सकते हैं जो font लिखा हूँ है c a l शुरुवात के तीन letter जैसे type करेंगे वहां नीचे लिखा हूँ आ जाएगा कौन सा font आपको लेना है इसके बाद हमें font style में चाहिए bold और italic यह bold और italic दौनों साथ में लिखा हूँ है size आप जो करना चाहें वो कर सकते हैं हम size 20 कर रहे हैं और ok पर click कर रहे है तो इससे यह font style change हो गया calibri, bold italic और size 20 इसी तरीके से दूसरा question है पहली पंक्ती का पांचवा शक्त पहली पंक्ती first, second, third, fourth और fifth double click करके भी select कर सकते हैं इसको बनाना है cambria और bold format में गए, font में गए type करेंगे cambria cam जैसे आपने type करा वैसे ही यहाँ नाम आगया इस नाम पे click करेंगे उपर पूरा लिखावा जाएगा इसको सिर्फ bold बनाना है font style यह bold पे click और यह ok पर click इस तरीके से आप बाकी questions कर सकते हैं desktop के अंदर practice 001 के अंदर wordpad में रखी हुई file rich file 001.rtf file को open करें और name को बढ़ने पहले तो file को open करें wordpad open करना सबसे पहले start all programs accessories और accessories में wordpad wordpad हमारे सामने खुल के आगया अब इसके अंदर file को open करने file open desktop practice 001 पर click open पर click wordpad पर click open पर click rich file 001 पर click open पर click इसने हमारे सामने file open हो गया पहली पंक्ती का 30 शब्ट point number 1 पहली पंक्ती का 30 शब्थ first second or third double click करके dice अगर आप पूरा paragraph select करना चाहें यहाँ अगर आप पूरा paragraph select करना चाहें तो आप triple click भी कर सकते हैं किसी भी पर इदर भी शब्द के ऊपर आप recent two criança करें पूरा paragraph select हो जाएगा selection का एक method और है eye beam को आप line के शुरुवात की तरफ लेके जाए तो यह arrow pointer में बदल जाएगा जब भी arrow pointer में बदल जाए एक click करें इससे यह line select करेगा जिस भी line के सामने आकर आप click करेंगे वो line select हो जाएगी क्लिक दबाये रखें और mouse को नीचे की तरफ ड्राइग करें तो आप इस तरीके से line by line भी select कर सकते हैं यह cursor अभी eye beam के रूप में दिखाई दे रहा है आई की तरह है आप शुरुवात में जाएगे तो यह arrow pointer में बदल जाएगा तब तक दूर ले जाना है जब तक यह arrow pointer में बदल ना जाएगे फिर click और track सिंगल line select करना है click पूरा paragraph select करना हो triple click एक word select करना हो double click पहली पंक्ती का तीसरा शाप्त तो first, second, third double click से select कर लिया इसको font बनाना है calibre, effect देना है bold italic underline पहले तो font चूज करते हैं यह font का नाम आ रहा है हमारे सामने font नाम ग्रूप और इसके अंदर हम click करेंगे यह arrow pointer पे click करा है calibre के लिए type करेंगे c-a-l जैसे आप c-a-l लिखेंगे नीचे आपको red color में highlight देखेगा yellow color में highlight देखेगा calibre आप इस पे click करेंगे और यह font select हुझा इसके बाद इसको effect देना है इसको bold बनाना है B पर click italic भी करना है I पर click underline भी करना है U पर click font का color करना है vibrant blue यह font का color text color और यह highlight color text highlight color तो font के color के लिए text color पर जाते हैं और इसके अंदर first line simple है white और black के बीच में सारी sheets से इसके अंदर आ जाएंगे जैसे dark gray light gray इसी तरीके सी यह वाली line vibrant के रूप में चलती है vibrant red, vibrant orange, vibrant yellow, vibrant green, vibrant blue और vibrant purple इसी तरीके से यह professional के नाम से चलेगी professional red, professional orange, professional green यह अर्थी के रूप में चलेगी अर्थी red, अर्थी blue इसी तरीके से यह पेस्टिल के रूप में चलेगी पेस्टिल red, पेस्टिल purple अपने को बोला है vibrant blue पॉंट का कलर यह vibrant वाली line में है और vibrant blue पर mouse थोड़ी देर उसके उपड़ आके रखिए नाम आ जाएगा अगर नाम आके चला गया है तो mouse कहीं और लिजाए वापस उसके उपड़ लेके आईए आपको नाम दिखाई देगा इस पे click करते हैं इसके बाद highlight color करना है yellow text highlight color यह text highlight color पर गए यहाँ पे सारी colors के नाम है yellow हमको yellow बनाना है yellow पर आके आपने click तो यह अपना point number one solve होता है पहली पंक्ती का तीसरा शब्द font अपने कर दिया है Calibri इसको bold italic underline कर दिया है और text का color अपने vibrant blue कर दिया है highlight color अपने yellow कर दिया है इसी तरीके से point number four दूसरी पंक्ती का दस वह शब्द यह दूसरी पंक्ती zero two number से चलेंगे और दूसरी पंक्ती का दस वह शब्द one two three four five six seven eight nine ten यह दस वह शब्द आप चाहने तो double click से select कर सकते है click and drag से select कर सकते है font अपने को बनाना है aerial black आप list select करेंगे इसके अंदर a-r-i आप type करेंगे aerial select है aerial से नीचे जाना है यह arrow pointer नीचे लेके आएंगे यह अपने को aerial black दिख जाएगा इसपे click करेंगे यह aerial black हो गया इसको bold करना है वीपर click और font color करना है charcoal यह अपना text color में आए और font का color charcoal बनाना है यह charcoal और highlight color करना है black यह text highlight color और यह black इसी तरीके से point number 8 दूसरी पंक्ती को बनाना है comic sense ms यह दूसरी पंक्ती पूरा select कर लिया आपने font अपने को देना है comic sense ms com जैसे आप लिखेंगे यह लिखावा आजाएगा पूरा आप enter दबाके भी select कर सकते हैं यह comic sense ms select हो गया है numbering style देनी है ABCD numbering style के लिए हम paragraph group में आएंगे paragraph group के अंदर यहाँ पर list आएगा list के अंदर bullets और bullets के बाद numbering numbering में यह 123 numbering यह small ABCD numbering यह capital ABCD numbering और यह roman small roman capital roman हमें numbering चाहिए इसमें 123 यह 123 पर click यह सवाल complete इसी तरीके से आप बाके सारे सवाल कर सकते हैं और नहीं हो प्रबूब हता है contract